दिल्ली विधानसभा चुनाव में बीजेपी के उम्मीदवारों के लिए हिमाचल के मुख्यमंत्री jairam thakur प्रचार कर रहे हैं, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, क्या माहौल लग रहा है बीजेपी का?
मैं कह सकता हूं कि अच्छा माहौल है और पिछले कुछ दिनों में भारतीय जनता पार्टी की कैंपेन काफ़ी पिकअप हुई है और लोग इस दिशा में हमको चलते दिख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी को समर्थन करते हुए दिख रहे हैं और निश्चित रूप से अब की बार दिल्ली में परिवर्तन हो करके रहेगा और भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में सरकार बनाने वाली है।
सर, अभी तक कितनी रैली हो चुकी है और कितनी रैली होने वाली है आपकी?
देखिए, रैलियां हमारी छोटी-छोटी जो है ग्रुप मीटिंग्स का कार्यक्रम तय किया है पार्टी की ओर से। आ, मैं आ, अभी तक जो है पिछले कल तक दो दिन से नौ जगह नौ जगह हम जो है वो ग्रुप मीटिंग कर चुके हैं। नौ जगह को एक, एक जगह हमारी अपनी जो हिमाचल के लोगों की मीटिंग हुई, दस टोटल मीटिंग्स हुई है और सब जगह से जो रिपोर्ट्स हमको मिली हैं, जो जानकारी मिली है, उसमें यही है कि सब जगह सुधार हो रहा है और इम्प्रूव हो रहा है और भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से अग्रेसिव होकर के इस बार कैंपेन में उतरी है, निश्चित रूप से निश्चित रूप से जो है वो जो है वो भाजपा के पक्ष में चीज़ें आगे बढ़ती दिख रही है।
सर, जिस तरीके में दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, वो दावे कर रही है कि हम काम के नाम पर वोट मांग रहे हैं, उसको आप कैसे देखते हो?
देखिए, दिल्ली में सबसे बड़ी बात है कि जो प्रचार पूरे देश भर में दिल्ली की सरकार के माध्यम से किया जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से और उसके साथ साथ में ऐड के माध्यम से टेलीविज़न पर और प्रिंट मीडिया में, अगर दिल्ली की गलियों में जाए तो हकीकत मालूम पड़ती है। दिल्ली जहां पाँच साल पहले थी वहीं की वहीं खड़ी है और विकास ज़मीनी स्तर पर हुआ नहीं है। आज भी दिल्ली में अगर पाँच मिनट के लिए बारिश हो जाती है तो सड़कें पानी से भर रही हैं, नालियां चौक हो रही हैं और हर जगह गंदगी के ढेर लगे हैं और गंदगी के ढेर में जानवर वहाँ पर हर तरह के वहाँ पर दिखाई देते हैं। और ऐसे में डेवलपमेंट के नाम पर जिस प्रकार से जो है कैंपेन जो है वो केजरीवाल सरकार चलाने की कोशिश कर रही थी, उसकी सारी पोल इस चुनाव में जो है खुल गई है। और मैं इस बात को कह सकता हूं कि निश्चित रूप से इन सारी बातों को लेकर के जो लोगों में असंतोष है सरकार के खिलाफ, केजरीवाल सरकार के खिलाफ, वो इस चुनाव में देखने को मिल रहा है और उसका परिणाम भी ये होगा कि केजरीवाल सत्ता से अब की बार बाहर होने वाले हैं।
लेकिन सर, आम आदमी पार्टी दावे करती है कि उन्होंने बिजली फ्री कर दी है, पानी बीस हज़ार लीटर मुफ्त कर दिया है और जो स्वास्थ्य संबंधी जो सेवाएं हैं वो उन्होंने दुरुस्त की हैं, उसको आप कैसे देखते हो उस वादे को?
देखिए, वो बातें मोहल्ला क्लिनिक बिल्कुल फ्लॉप, कतई भी उसका इम्पैक्ट, कतई भी उसका असर देखने को नहीं मिला। स्कूलों के संदर्भ में जो उनने कहा है, बात कही है, कुछ जगह उनने स्कूल बनाने की कोशिश की है, लेकिन उसके बावजूद अधिकांश स्कूल उसी स्थिति में है जिस स्थिति में पहले थे वो। बिजली पानी की अगर बात करें, पानी के बिल, बिजली के बिल हमने अपनी आंखों के सामने देखे हैं। कल एक बिल जो है 93,000 का बिल लाया होता पानी का, और एक बिल जो है वो जो तीस हज़ार का लाया था, तो लोग हमको दिखा रहे थे। तो ऐसा नहीं है इस प्रकार से जिस प्रकार से वो प्रचार करने। और पानी की जो अगर बात कर रहे हैं, पानी जो दिया जा रहा है वो पीने के लायक नहीं, अगर पीते हैं तो बीमार होकर के रहते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में लोगों में एक बहुत बड़ा रोष है, आक्रोश है केजरीवाल सरकार के खिलाफ, और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की तरफ लोग जो है बहुत बड़ी एक उम्मीद के साथ देख रहे हैं।
सर, जिस तरीके से दिल्ली के अंदर शाहीन बाग का जो मुद्दा लगातार प्रचार उसका प्रचार हो रहा है, उसको आप कैसे देखते हो शाहीन बाग के मुद्दे को?
स्वाभाविक रूप से ये जो फ्रस्ट्रेटेड लोग हैं उनकी ओर से एक कोशिश है कि इस प्रकार से एक माहौल खराब करने की कोशिश की जाए जिसका इस, इस चुनाव पर कोई असर हो। मैं ये कहना चाहता हूँ कि कतई भी उसका असर उस प्रकार से जैसे उस कल्पना कर रहे हैं उस तरह से नहीं हो रहा है। उल्टा उल्टा भारतीय जनता पार्टी के साथ वो लोग भी आज की तारीख में खड़े होकर के हमको दिखाई दे रहे हैं जो वैचारिक दृष्टि से हमारे नज़दीक नहीं, लेकिन उसके बावजूद वो सीएए के मुद्दे को लेकर के ये सही निर्णय है और इस निर्णय के साथ हमको सबको खड़े होना चाहिए, सहयोग देना चाहिए। और दिल्ली में इस जो है शाहीन बाग का जवाब जो है जो है आठ तारीख को वोट दे करके भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने में अपना सहयोग दे करके जो है अपना काम करना चाहिए।
बिल्कुल, punjab kesari से बात करने के लिए धन्यवाद। दिल्ली से कमल कुमार कंसल, punjab kesari टीवी।